आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर सेमी प्लाजो पैंट। सारी डिटेल्स कवर करने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, इस पैंट बनाने के लिए मैंने पौने दो मीटर फ्लैक्स कॉटन कपड़ा लिया है। मेरे वीडियोस में दिखाया गया फैब्रिक अगर आप भी परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करें। करने के लिए पहले कपड़े को खोलें। देखिए, ये है कपड़े की लंबाई, ये है कपड़े की चौड़ाई। कपड़े को अब इस तरीके से चौड़ाई में फोल्ड कर लें। जो खुली हुई साइड है वो मैं अपनी तरफ रखूँगी। अब हम साइज़ के हिसाब से यहाँ पर मार्किंग करेंगे। यहाँ मुझे elastic vali pant बनानी है तो इलास्टिक के लिए पहले हम दो इंच इस तरीके से छोड़ेंगे। दो इंच पर इस निशान को सीधा करें। इसके बाद अब हमें आसन की चौड़ाई का निशान लगाना है। अब देखिए, आसन जो मैंने बॉडी से मेज़रमेंट लिया है वो है चालीस इंच। उसमें हमें दो इंच ऐड करके उसका चौथा भाग निकालना है। तो बयालीस का चौथा भाग हो जाएगा साढ़े दस इंच। उसमें हमें आधा इंच सिलाई का ऐड करना है तो यहाँ ग्यारह इंच पे हम निशान लगाएंगे। इस निशान को इस तरीके से ऊपर की तरफ बिल्कुल सीधा कर लें। यहाँ से हम क्रॉच की लंबाई का निशान लगाएंगे। इसके लिए हमें हिप मेज़रमेंट का चौथा भाग करना है। जो बयालीस इंच हमने लिया है उसका हम चौथा भाग करेंगे साढ़े दस इंच। उसमें हमें करीब ढाई इंच एक्स्ट्रा लेना है तो इस तरीके से तेरह इंच लंबी हम यहाँ पर क्रॉच बनाएंगे। अब इस निशान को करीब ढाई इंच बाहर की तरफ लें। ढाई इंच चौड़ी हम यहाँ क्रॉच बनाएंगे। अब इसको इस तरीके से गोलाई में क्रॉच का शेप दे दें। अब जो पैंट की लंबाई है उसका हमें निशान लगाना है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हमें डिज़ाइनर पैंट बनानी है। पहले हम यहाँ जो पैंट की हमें टोटल लेंथ चाहिए वहाँ पर ही निशान लगाएंगे। टोटल जो एक्चुअल लेंथ है वो मुझे थर्टी सेवन चाहिए, सैंतीस इंच। मगर यहाँ पर जो मैं पैटर्न बनाऊंगी बोरी में वो करीब साढ़े तीन इंच चौड़ा मुझे पैटर्न बनाना है। तो सैंतीस में से हम साढ़े तीन इंच कम कर देंगे तो साढ़े तैंतीस आएगा। साढ़े तैंतीस में हमें एक इंच सिलाई का ऐड करना है। इस तरीके से साढ़े चौंतीस पे मैंने ये निशान लगाया है। अब इस निशान को इस तरीके से सीधा कर लें।
अब देखिए जो आसन का साइज़ है उसका बिल्कुल आधा करके हम यहाँ से मेज़रमेंट लेंगे। ये करीब पौने सात इंच आ रहा है, तो यहाँ पर हम पौने सात इंच पे निशान लगाएंगे। देखिए निशान मैंने जो एक्चुअल लेंथ हमें चाहिए सैंतीस इंच, वहाँ पे मैंने लगाया है। डिज़ाइनर पैंट में ये ज़रूर ध्यान रखें। अब देखिए सेमी प्लाजो पैंट में जो मोरी का साइज़ होता है वो नैरो पैंट से चौड़ा होता है। यहाँ मैंने आठ इंच रखा है, तो दोनों तरफ मैंने चार चार इंच पे निशान लगाया है। अब हम स्केल की हेल्प से यहाँ पर इस पैंट को शेप देंगे। अगर आपके पास ये स्केल अवेलेबल नहीं है तो जिस शेप का ये स्केल है उसी शेप में निशान लगाएं। अब क्रॉच से लेके मोरी तक हम इस तरीके से स्केल को रखेंगे और इन दोनों को मिलाकर इस तरीके से निशान लगाएंगे। अब देखिए क्रॉच के बिल्कुल सामने एक और निशान लगाएं और यहाँ भी हम इस निशान से लेके नीचे मोरी तक इस स्केल को अच्छे से सेट करेंगे और इन दोनों निशानों को मिलाएंगे। अब आप देखिए जहाँ पर मोरी की हमें कटिंग करनी है उसकी हम साइज़ मेज़र करेंगे, तो जो हमें मोरी की टोटल साइज़ चाहिए आठ इंच, उसमें ये करीब आधा इंच एक्स्ट्रा है, साढ़े आठ इंच। तो डिज़ाइनर पैंट में इस तरीके से मोरी का खास ध्यान रखें। अब देखिए यहाँ से मैंने कटिंग की है, जो एक्चुअल लेंथ का निशान लगाया था वहाँ से कटिंग नहीं की है। ये फ्रंट पैनल हमने कट कर लिया है। अब कपड़े को इस तरीके से घुमाएं और दूसरी तरफ से बैक पैनल को कट करें। यहाँ से पहले हम कपड़े को बिल्कुल सीधा कट कर लेंगे। अब जो फ्रंट पैनल हमने कट किया है उसको इस कपड़े के ऊपर बिछाएंगे बैक पैनल की कटिंग के लिए। पैंट का जो शेप है उसे अच्छे से इस तरीके से सेट करें। अब हम क्रॉच के निशान को सीधा करके आगे बढ़ाएंगे। जो इलास्टिक के लिए निशान लगा है उसे भी आगे की तरफ बढ़ा दें। अब यहाँ क्रॉच पर हम करीब ढाई इंच एक्स्ट्रा लेंगे, ऊपर की तरफ भी ढाई इंच एक्स्ट्रा लें। यहाँ इस निशान को इस तरीके से हम सीधा करेंगे और यहाँ बैक की जो क्रॉच है उसका निशान लगाएंगे। अब यहाँ मोरी पर हमें करीब एक इंच एक्स्ट्रा लेना है जो दोनों तरफ सिलाई में जाएगा। अब फिर से हम इस स्केल की मदद से दोनों निशानों को मिलाएंगे। क्रॉच से लेकर मोरी तक हमें इस तरीके से इन दोनों निशानों को मिलाना है। क्रॉच की सामने वाली साइड कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। बैक पैनल कट होने के बाद अब देखिए यहाँ पर जब हम इस मोरी को बंद करेंगे तो यहाँ पर जो क्रॉच है वो एक्स्ट्रा आ रही है, तो जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो इस तरीके से क्रॉच में से कट कर लें। ये पूरी पैंट की कटिंग हो चुकी है। अब हम स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले दोनों क्रॉच को स्टिच कर लें। स्टिच करने के बाद दोनों को आमने सामने रखें और पैंट के जो साइड हैं वो भी बंद कर लें। बैक पैनल और फ्रंट पैनल को आमने सामने मैंने रखा है और दोनों पैंट के जो साइड हैं वो स्टिच करके बंद कर लें। अब हम मोरी का डिज़ाइन बनाएंगे। देखिए, इसके लिए मैंने ये बेल्ट रोल से पट्टी निकाली है। ये करीब सवा इंच चौड़ी है। इसको कपड़े के ऊपर इस तरीके से पेस्ट करें। एक साइड से ग्लू की हेल्प से हम इसे फोल्ड करेंगे। इसे फोल्ड करने के बाद अब देखिए यहाँ ऊपर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी हम दूसरी तरफ से फोल्ड करके और सिलाई करेंगे। इस पट्टी को इस तरीके से तैयार कर लें। अब यहाँ पर मैंने करीब सवा दो इंच चौड़ी ये कॉटन लेस ली है। जहाँ से हमने सिलाई करके फोल्ड किया है उस साइड पर हम इस लेस को किनारी पर बिल्कुल सिलाई करके और दोनों को आपस में जोड़ देना है। लेस को हमें बहुत ज़्यादा अंदर सिलाई में नहीं दबाना, बिल्कुल किनारी पर सिलाई करनी है। देखिए इस तरीके से दोनों आपस में मैंने जोड़ दिए हैं। अब इस पट्टी को हम ऊपर की तरफ घुमा के यहाँ किनारे पर सिलाई करेंगे और मोरी का जो ये पैटर्न है उसे तैयार करेंगे। देखिए बिल्कुल किनारे पर सिलाई करें। अब ये चौड़ा बॉर्डर इस तरीके से तैयार हो चुका है। अब इसको हम इस पैंट की मोरी के साथ जोड़ेंगे। अब देखिए हमें इसे जोड़ना कैसे है। इस बॉर्डर को और पैंट का जो कपड़ा है दोनों आमने सामने होने चाहिए और इसे करीब एक इंच छोड़कर यहाँ पर पहले सिलाई करके और इस पैंट के साथ इसे जोड़ दें।
अब जो एक इंच कपड़ा हमने छोड़ा है उसको इस तरीके से दो बार फोल्ड करके और किनारी पर सिलाई करें। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद इस फोल्ड किए हुए कपड़े को हम इस तरीके से पीछे की तरफ घुमाएंगे और यहाँ पर फिर से सिलाई करेंगे। इस तरह सिलाई करने से जो बीच में हमने लेस लगाई है वो दोनों तरफ अच्छे से सफाई के साथ फिक्स हो चुकी है। देखिए पैंट की जो दोनों मोरी हैं इस तरीके से तैयार कर लें। देखिए इसकी लंबाई जो हमने साढ़े तीन इंच कम की है वो साढ़े तीन इंच लंबाई इसमें ऐड हो चुकी है। अब यहाँ मोरी पर थोड़ा और अट्रैक्टिव लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर पतली कॉटन की लेस यूज़ की है। ये ऑप्शनल है, इससे लंबाई में कुछ भी फ़र्क नहीं आएगा, ये सिर्फ डिज़ाइन के लिए है। पैंट की जो दोनों मोरी हैं इस तरीके से तैयार करनी है। देखिए ये सफाई से पूरी मोरी तैयार हो चुकी है। अब हम मोरी को बंद करेंगे। यहाँ हमें आठ इंच तैयार मोरी रखनी है सेमी प्लाजो पैंट के लिए, तो आठ इंच पे हम निशान लगाएंगे। देखिए आठ इंच पे निशान लगाने के बाद अब हम यहाँ पर इस पैंट के मोरी को बंद करेंगे। पैंट में आगे की तरफ करीब आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा अंदर की तरफ दबाते जाएं। दूसरी साइड भी हमें आठ इंच पे निशान लगाकर और मोरी को बंद करना है। सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा लेस या कपड़ा है उसे कट कर लें। पैंट पूरी तैयार हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर सिर्फ कमर पर इलास्टिक लगाना है। इलास्टिक लगाने के लिए पहले इस तरीके से सिंगल फोल्डिंग करें। अब जो लोअर वेस्ट है वो है बत्तीस इंच, उसके लिए मैंने ये छब्बीस इंच लंबा इलास्टिक लिया है। इलास्टिक को इस तरीके से दोनों तरफ से जोड़ के और गोलाई में तैयार करें। अब इलास्टिक को कपड़े से इस तरीके से कवर करें और किनारी पर सिलाई करके पूरी कमर पर इलास्टिक लगाएं।
गोलाई में इलास्टिक को घुमाते जाएं और कमर पर इलास्टिक लगाएं। इस तरीके से खींच के पूरे में कपड़े को बराबर कर लें। अब इलास्टिक के ऊपर ही एक और सिलाई करेंगे और इसे अच्छे से यहाँ पर फिक्स करेंगे। डिज़ाइनर सेमी प्लाजो पैंट तैयार हो चुका है। पहना हुआ ये लूज़ पैंट का लुक देता है और ये काफ़ी कंफर्टेबल भी रहता है। फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you watching for this video.